नमस्कार दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले finance की दुनिया में एक बहुत बड़ा नया खुलासा देखने को मिला, Pandora Papers. इन पेपर्स में बड़े-बड़े लोगों के नाम हैं, billionaires, सरकार के top officials, public figures, celebrities, यहां तक कि Sachin Tendulkar जैसे sportsperson भी। लेकिन इन Pandora Papers में एग्जैक्टली क्या रिवील किया गया है, आइए समझने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में।
The most expansive expose of financial secrecy.
The, the Pandora Papers are an especially big one.
Uh, pertaining to the cross-border dealings of these persons,
Offshore secret.
Or offshore centers.
Offshore units.
Which are not open for everyone to see.
300 से अधिक भारतीयों के नाम शामिल हैं।
पैंडोरा शब्द आता है दोस्तों पैंडोराज बॉक्स से, जो कि आया है ग्रीक माइथोलॉजी से। ओपनिंग अ पैंडोराज बॉक्स एक कहावत है, एक इडियम है, जिसका बेसिकली मतलब होता है कि आप कुछ करते हो और आपके कुछ करने की वजह से कुछ अनएक्सपेक्टेड प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं कहूं कि पॉलिटिक्स में आप रिलीजन को इन्वॉल्व करोगे तो इसका बेसिकली मतलब है कि आप एक पैंडोराज बॉक्स खोल रहे हो। ऐसा करने से आने वाले टाइम में कई अनएक्सपेक्टेड और बड़ी प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती हैं। तो इसी कहावत से ही Pandora Papers शब्द आया है। लेकिन एग्जैक्टली क्या है ये Pandora Papers? 2016 में जो Panama Papers आए थे उन्हीं की तरह ही ये Pandora Papers भी एक Financial data Leak है। एक ऐसा data leak जो बताता है कि कैसे super rich people दुनिया के, जो टॉप 1% अमीर लोग हैं दुनिया के, कैसे वो अपने taxes को अवॉइड करते हैं पे करना या फिर taxes नहीं पे करते। दो साल पहले की बात है कि International Consortium of Investigative Journalist को एक टिप दी गई थी। ये ICIJ एक इंटरनेशनल नेटवर्क है, 100 से ज्यादा देशों में फैला, 100 से ज्यादा मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस का। तो बेसिकली जर्नलिस्ट की एक ये बॉडी है। इन्हें डेटा दिया गया था किसी के द्वारा और बहुत ही भारी भरकम डेटा था 14 ऑफशोर कंपनीज का। इस डेटा में 11.9 मिलियन से ज्यादा फाइल्स थी, टोटल में 3 टेराबाइट से ज्यादा का ये डेटा था, 64 लाख डॉक्यूमेंट्स थे, 1 लाख इमेजेस थी, 12 लाख ईमेल्स थी। इस सारे डेटा में बताया गया था कि ये जो अलग-अलग super rich लोग हैं ये कैसे अपने पैसे को हैंडल कर रहे हैं, कैसे अलग-अलग कंट्रीज में अपने पैसे को छुपा रहे हैं और बेसिकली टैक्स बचा रहे हैं अपना। एक ऐसे टाइम पर जहां आम आदमी के लिए टैक्स बढ़ता ही जा रहा है, इन लोगों के लिए टैक्स बचाने के इतने तरीके मौजूद हैं। ऑब्वियसली इतना सारा डेटा है तो इतने सारे डेटा को प्रोसेस करने में टाइम लगता है। तो ICIJ ने 600 से ज्यादा जर्नलिस्ट को इनवाइट किया 117 कंट्रीज से कि वो इस इन्वेस्टिगेशन में पार्टिसिपेट करें और इस डेटा को प्रोसेस करने में मदद करें, फिल्टर आउट करें इस डेटा को, देखें कहां पर काम की चीज है और क्या निकल के आ रहा है इस डेटा से। तो इन सारे जर्नलिस्ट ने इस इन्वेस्टिगेशन में पार्टिसिपेट किया है। फॉर एग्जांपल यूके से बीबीसी हो गया, यूके से गार्डियन अखबार है वो भी काफी रेप्यूटेबल है, इंडिया से इंडियन एक्सप्रेस ने इसमें पार्टिसिपेट किया था और इन सारे जर्नलिस्ट ने करीब दो साल का समय लगाया इस डेटा को प्रोसेस करने में और फाइनली ये एक्सपोजे अब जाकर किया। तो काफी सारे बड़े-बड़े लोगों के और पावरफुल वर्ल्ड लीडर्स के नाम निकल कर आए हैं इन Pandora Papers में। 35 से ज्यादा वर्ल्ड लीडर्स हैं, इंक्लूडिंग करंट और फॉर्मर प्रेसिडेंट्स, प्राइम मिनिस्टर्स, कई सरकारी पब्लिक ऑफिशियल्स, कई सरकार के मिनिस्टर्स, जजेस, मेयर्स, मिलिट्री जनरल्स अलग-अलग देशों के। इसके अलावा 100 से ज्यादा billionaires हैं, celebrities हैं, रॉक स्टार्स हैं और बिजनेस लीडर्स हैं। इन नामों के बारे में डिटेल में जाने से पहले ये समझते हैं कि एग्जैक्टली इन Pandora Papers में बताया क्या गया है, कैसे ये अमीर लोग अपनी वेल्थ को छुपाकर रखते हैं और अवॉइड करते हैं टैक्स पे करना, क्या तकनीकें हैं। अब सच बताऊं तो दोस्तों बहुत सारे तरीके हैं ये करने के, जैसे कि शेल कंपनीज को क्रिएट करना, फाउंडेशंस और ट्रस्ट बनाना, पैसे को इधर से उधर एक से दूसरे कंपनी में भेजना, दूसरे देशों में भेजना, money लॉन्ड्रिंग करना। लेकिन मैं एक स्पेसिफिक तरीके पे आज के वीडियो में फोकस करना चाहूंगा जो Pandora Papers के अकॉर्डिंग सबसे कॉमन तरीका है, offshore accounts. अब लिटरली कहें तो ऑफशोर का मतलब होता है अपने देश के बॉर्डर से बाहर, लेकिन इस कॉन्टेक्स्ट में ऑफशोर का जनरली मतलब होता है tax havens. ऐसे देश जहां पर कंपनीज को सेटअप करना आसान है, ऐसे देश जहां पर कोई income tax नहीं होता या कोई कॉर्पोरेट टैक्स नहीं होता या फिर बहुत ही कम टैक्स देना पड़ता है, और ऐसे देश जहां पर जहां के लॉज ऐसे हैं कि अगर आप वहां पर कंपनी बनाओगे तो उन कंपनीज के ओनर्स को आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो जाता है। इन tax havens की बात मैंने एक पुराने वीडियो में भी करी थी, अगर आपको याद हो तो, income tax वाला जो वीडियो था। तो बेसिकली कोई डेफिनेट लिस्ट नहीं है कि कौन से देश tax havens हैं, लेकिन कुछ जनरल नाम जो अक्सर लिए जाते हैं वो हैं Cayman Islands, British Virgin Islands, Bermuda, Panama जैसी कंट्रीज, एंटीगुआ एंड बारबुडा, और यहां तक कि कुछ लोगों के द्वारा स्विट्जरलैंड और सिंगापुर जैसे देशों को भी टैक्स हेवन कंसिडर किया जाता है। तो एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि ये कैसे काम कर सकता है। एक पॉसिबल तरीका जो इन Pandora Papers में बताया गया है। अब होता क्या है, जो बड़े-बड़े अमीर लोग हैं ये कोशिश करते हैं इन टैक्स हेवन जो देश हैं इन देशों में जाकर अपनी ऑफशोर कंपनीज को सेटअप करें, लेकिन ये खुद के नाम पर नहीं करना चाहते अक्सर, privacy मेंटेन करने के लिए। तो ये क्या करते हैं, किसी लॉयर के पास जाते हैं या टैक्स एडवाइजर के पास जाते हैं या फिर किसी वेल्थ मैनेजर के पास जाते हैं, उन्हें पैसे देते हैं और ये वेल्थ मैनेजर इनके बिहाफ पर एक कंपनी सेटअप करता है अपने नाम पर, उनके, उनके नाम को हाइड करके। तो एक ऑफशोर कंपनी सेटअप हो गई और ये ऑफशोर कंपनी का एक अलग से बैंक अकाउंट होता है और इस बैंक अकाउंट का ये लोग इस्तेमाल करते हैं अक्सर कुछ बड़ी-बड़ी चीजें खरीदने के लिए, जैसे कि कोई प्रॉपर्टी खरीदनी हो या प्राइवेट प्लेन खरीदना हुआ या कोई बोट खरीदनी हुई, ये उस ऑफशोर कंपनी के नाम पर खरीदेंगे जिससे कि इनका असली नाम कभी सामने नहीं आएगा। और क्योंकि ये ऑफशोर कंपनी एक टैक्स हेवन देश में होगी तो ऑलमोस्ट कोई टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा इन सारे पैसों के लिए। और ये लोग अपने पैसों को अक्सर इस ऑफशोर कंपनी के अकाउंट में डिपॉजिट कर देते हैं ताकि जिस देश में ये रह रहे हैं उस देश में टैक्स कम पे करना पड़े या ना पे करना पड़े। अब सबसे इंटरेस्टिंग चीज यह है दोस्तों कि हर सिचुएशन में यह करना नेसेसरली इलीगल नहीं है।
ये इलीगल नहीं है कि आप टैक्स एडवाइजर्स को पे करो, लॉयर्स को पे करो ताकि वो टैक्स सिस्टम में लूप होल्स ढूंढ पाए जिससे कि आपका टैक्स बच सके। ये करना इलीगल नहीं है। यहां पर टैक्स अवॉइडेंस और टैक्स इवेजन दो अलग-अलग चीजें हैं और इनमें डिफरेंशिएट करना काफी जरूरी है। टैक्स अवॉइडेंस लीगली करी जा सकती है कि आप लीगल तरीकों से टैक्स पे करना अवॉइड करो, लूप होल्स ढूंढो एग्जिस्टिंग टैक्स सिस्टम में। लेकिन टैक्स इवेजन का मतलब होता है कि आप कुछ इलीगल कर रहे हो। ऑब्वियसली यहां पर एक ग्रे एरिया भी है कि एग्जैक्टली क्या चीज टैक्स इवेजन है, क्या टैक्स अवॉइडेंस है, इतना क्लियर कट नहीं है क्योंकि ज्यादातर देशों का जो टैक्स सिस्टम है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। और जब आप ये बड़े-बड़े लॉयर्स और टैक्स एडवाइजर्स को पैसे देते हो तो इनका यही काम होता है कि ये लूप होल्स निकालें हमारे टैक्स सिस्टम में। इसी रीजन से हर इंसान जिसका नाम Pandora Papers में आया है, जरूरी नहीं कि वो कोई क्रिमिनल हो, जरूरी नहीं कि हर इंसान ने कोई इलीगल काम किया हो, ये चीज लीगली भी करी जा सकती है। लेकिन हां, ये जरूर कह सकते हो कि ये करना शायद अनएथिकल है या फिर इमोरल है। लेकिन ऑफ कोर्स कोई एक्चुअल क्रिमिनल भी इन्हीं सेम तरीकों का इस्तेमाल कर सकता है money laundering करने के लिए, अपनी आइडेंटिटी छुपाने के लिए और गलत काम करने के लिए बेसिकली। तो ये भी पॉसिबल है कि जिन लोगों के नाम Pandora Papers में आए हैं इन्होंने कुछ गलत काम किया हो, कोई क्रिमिनल एक्टिविटी करी हो, लेकिन ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करेगा, इंडिविजुअल केस पर डिपेंड करेगा कि उन्होंने एग्जैक्टली क्या किया है। एक एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे कि रशियन प्रेसिडेंट Putin का नाम आया है Pandora Papers में। तो एलिजिडली हुआ क्या, मोनाको एक छोटा सा टैक्स हेवन देश है यूरोप का, वहां पर एक प्रॉपर्टी खरीदी गई, लग्जरी प्रॉपर्टी जिसकी वैल्यू थी 3.6 मिलियन यूरोस। इस प्रॉपर्टी को खरीदा ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स की एक ऑफशोर कंपनी ने। तो ऑफिशियली कहें तो इस प्रॉपर्टी को खरीदा गया उस ऑफशोर कंपनी के द्वारा, तो नाम भी उस कंपनी का ही आ रहा है। लेकिन इन Pandora Papers ने रिवील किया कि एक्चुअली में इस, उस कंपनी का जो अल्टीमेट बेनिफिशियरी है वो एक औरत है जिसे अलेज किया जा रहा है जो कि Putin की सीक्रेट लवर है। और कहा जाता है कि औरत काफी मिडिल क्लास बैकग्राउंड से आती थी, तो उसके लिए ये लग्जरी प्रॉपर्टी खरीदना पॉसिबल नहीं था। तो सवाल ये उठता है कि Putin ने अपने पैसों से ऑफशोर कंपनी के द्वारा इस प्रॉपर्टी को खरीदा, और अगर खरीदा तो क्या ये लीगल है या इलीगल है रशियन टैक्स लॉस के अकॉर्डिंग? और एक स्टेप और आगे जाएंगे तो क्या ये मॉरल है या गलत है Putin के लिए ये करना? Similarly former British prime minister Tony Blair और उनकी वाइफ का भी नाम है इन Pandora Papers में कि उन्होंने अराउंड 300,000 पाउंड्स बचाए स्टैंप ड्यूटी में, टैक्सेस में, क्योंकि उन्होंने एक प्रॉपर्टी खरीदी एक ऑफशोर कंपनी के थ्रू। अब इस पूरे प्रोसेस में कोई इलीगल काम नहीं हुआ था क्योंकि ये यूके के टैक्स लॉज में अलाउड है करना। ऐसे ही फेमस कोलंबियन सिंगर शकीरा का भी नाम है इस Pandora Papers की लिस्ट में कि अलेजिडली उन्होंने 3 ऑफशोर कंपनीज खोली थी ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स में 2019 में। इसके अलावा अगर मैं कुछ आपको फेमस इंडियन नाम बताऊं जो इस लिस्ट में आए हैं तो वो है Sachin Tendulkar, Anil Ambani, विनोद अडानी, जैकी श्रॉफ, राडिया सतीश शर्मा और कई और income tax के ऑफिसर्स के भी नाम आए हैं इस लिस्ट में, कई सरकारी ऑफिसर्स के भी नाम आए हैं। ओवरऑल 300 से ज्यादा इंडियंस हैं जो इस लिस्ट में मौजूद हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के इनर सर्कल के भी कई लोग हैं जो इस लिस्ट में आए हैं। लेकिन जैसा मैंने बताया, इंडिविजुअल केसेस में देखना पड़ेगा कि कहां पर किसने सही में कुछ इलीगल काम किया है और कहां पर यह सिर्फ इन्होंने इमोरल काम किए हैं। मोरालिटी की बात करें तो मेरी राय में ये जो पूरा बड़ा खुलासा है Pandora Papers का, ये सिर्फ एक डाउनसाइड दिखाता है हमारे कैपिटलिस्ट सिस्टम की। जरा खुद ही सोचकर देखिए, अगर आप एक गरीब बैकग्राउंड से आते हैं, आपके परिवार के पास ज्यादा पैसे नहीं है, तो आपके लिए क्या ऑप्शंस हैं यहां पर पैसे कमाने के लिए और पैसे सेव अप करने के लिए? बस एक ही ऑप्शन है मोस्टली कहें तो, कि आप एक सैलरीड नौकरी ले लो, अच्छी जॉब आपको मिल जाए। लेकिन अगर आप एक मिडिल क्लास परिवार से हैं और आपके पास, आपके परिवार के पास कुछ एक्स्ट्रा पैसा है, तो आप उस पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं स्टॉक मार्केट में, म्यूचुअल फंड में या प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। तो थोड़े से और ज्यादा ऑप्शंस आ गए आपके पास। अगर आप अपर मिडिल क्लास से हैं तो आप प्रॉबेबली अफोर्ड कर सकते हैं कि आपके परिवार के पास इतना कैपिटल है कि आपको कोई नौकरी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप अगर अपना बिजनेस शुरू करना चाहें तो आपको कैपिटल मिल जाएगा बिजनेस शुरू करने के लिए। लेकिन उससे भी अगर हम एक लेवल और ऊपर जाएं, अगर आप टॉप 1% रिच क्लास से हैं, जो, जो लोग इन Pandora Papers में मेंशन किए गए हैं, तो आपके पास इतना पैसा है कि आप अफोर्ड कर सकते हैं महंगे महंगे टैक्स एडवाइजर्स और लॉयर्स को पे करना, जो कि लीगल तरीके और लीगल लूप होल्स ढूंढ सके हमारे एग्जिस्टिंग टैक्स सिस्टम में, और वो और टैक्स का पैसा बचा सके आपका। समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं? जितने आप अमीर बनते जाते हो उतने ही ज्यादा ऑप्शंस मिलते हैं आपको पैसे कमाने के और पैसे सेव अप करने के और टैक्स बचाने के। इस लेवल पर आकर जो ऑप्शंस इन टॉप 1% लोगों के पास हैं पैसे बचाने के, कि ये दूसरे टैक्स हेवन में जाकर प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, वहां पर ऑफशोर कंपनीज खोल सकते हैं, ये ऑप्शन सिंपली एक एवरेज इंसान के पास अवेलेबल ही नहीं है, क्योंकि एक आम आदमी के पास इतना पैसा नहीं है कि वो इतने महंगे महंगे टैक्स एडवाइजर्स को दे पाए या दूसरे देशों में जाकर प्रॉपर्टीज खरीद पाए। इस चीज की बात मैंने अपने कैपिटलिज्म वाले वीडियो में करी थी, अगर आपको याद हो, जो money बिगेट्स money की प्रिंसिपल है। ये जो प्रॉब्लम है ये सिस्टम की प्रॉब्लम है और इसे सॉल्व करना आसान नहीं होगा। अगर आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने चलोगे तो दो मेन ऑब्स्टिकल्स आपके सामने आएंगे। पहला यह है कि कुछ देश ऐसे हमेशा होंगे जो income tax नहीं होगा जिन देशों में, जिनमें टैक्स बहुत कम होगा, क्योंकि उन देशों को भी अपने सोर्सेज ऑफ इनकम ढूंढने हैं। ये जो छोटी आइलैंड कंट्रीज हैं जैसे कि Bermuda, British Virgin Islands, Panama, Antigua, इन देशों की सरकारों के पास कोई ज्यादा सोर्सेज नहीं है इनकम के, और क्योंकि हर सरकार एक इंडिपेंडेंट कंट्री की अपने खुद के रूल्स बना सकती है, तो ये अपने taxes को बहुत कम करते हैं, ये कंप्लीटली एलिमिनेट कर देते हैं ताकि अमीर लोग इनके देशों में आए, वहां पर प्रॉपर्टी खरीदें, बिजनेस खोलें, जिससे इन देशों का फायदा हो, इन देशों की सरकार को भी कोई कमाई मिल पाए। इसलिए ये देश ऐसा करते हैं और ऐसा करने से इन्हें रोकना बहुत ही मुश्किल है। दूसरा ऑब्स्टिकल आता है जब टैक्स सिस्टम को बदलने की कोशिश करी जाती है और इन लूप होल्स को बंद करने की कोशिश करी जाती है सरकारों के द्वारा।
इसकी वजह से होता क्या है, जो एक देश का टैक्स सिस्टम होता है वो और भी कॉम्प्लिकेटेड बन जाता है। इतना कॉम्प्लिकेटेड बन जाता है कि एक आम इंसान के लिए बिना टैक्स एडवाइजर को हायर किए, बिना चार्टेड अकाउंटेंट की मदद लिए खुद से टैक्स भरना पॉसिबल ही नहीं हो पाता। एक आम इंसान के लिए बिजनेस करना और भी मुश्किल हो जाता है क्योंकि टैक्स सिस्टम इतना कॉम्प्लिकेटेड बन जाता है। और ऑफकोर्स ये जो super rich लोग हैं ये अफोर्ड कर सकते हैं और भी महंगे लॉयर्स और टैक्स एडवाइजर्स जो एग्जिस्टिंग सिस्टम में या नए सिस्टम में फिर भी लूप होल्स निकाल लेते हैं। तो ये कुछ ऑब्स्टिकल्स हैं, अड़चने हैं जो सामने आती हैं जब आप Pandora Papers जैसे इशू के सॉल्यूशंस ढूंढने की कोशिश करते हो। बुनियादी तौर पर देखा जाए तो ये पूरा मसला यही है कि अमीर लोगों के पास इतने पैसे हैं कि वो टैक्स बचाने के तरीके ढूंढ लेते हैं, टैक्स ना पे करने के तरीके ढूंढ लेते हैं और एक आम इंसान को मजबूरन ज्यादा टैक्स पे करना पड़ता है, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं होता। इस चीज को अवॉइड करने के लिए रियलिस्टिकली जिन सॉल्यूशंस की बात करी जा रही है सरकारों के द्वारा वो ये है कि एक तो इंटरनेशनल रेगुलेशंस बनाई जाए बड़े-बड़े देशों के द्वारा, जैसे कि यूएसए, यूरोपियन यूनियन और चाइना जो बड़े देश हैं, अगर साथ में मिलकर कुछ इंटरनेशनल रेगुलेशंस बनाएंगे तो कुछ काम बन सकता है। और एक है ग्लोबल मिनिमम टैक्स जिसकी बात करी जा रही है कि सारे देश अगर एग्री कर लें कि कम से कम इतना टैक्स होना चाहिए हर देश में, तो ये चीज पॉसिबल नहीं हो पाएगी। लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि ये चीजें कितनी सक्सेसफुल होती हैं और ग्लोबल मिनिमम टैक्स तो एक ऐसा टॉपिक है जिसपे अपना एक अलग ही वीडियो बनाया जा सकता है। उम्मीद करता हूं वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा। हमेशा मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।